सूर्य नमसकार, सूर्य पृत्वी पर रहने वाले सभी जीवों के लिए उर्जाका स्रोत है सूर्य नमसकार हमारे शरीर का संपून और संतुलिक विकास करता है मन को एकाग्र और बुद्धी को कुशाग्र करने में मदद करता है आध्यात्मी कुन्नती के लिए सूर्य नमस्कार को महत्वपूर्ण माना गया है सूर्य नमस्कार हाथ अलग-अलग आसनों की मदद से 12 चर्रणों में क्रम से किया जाता है सूर्योदय और सूर्यास्ट के समय इसे करना ज्यादा फायदेमंध होता है सबसे पहले आप अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़ते हुए बिना कंदों को जुकाए सीधे खड़े हो जाएं सुनिश्चित करें कि आपके हाथ शरीर के समी हो और आपके ठोड़ी जमीन से समानातर हो अपने शरीर को दोनों पैरों पर समान रुप से संतुलित करें इस थिती को समस्थिती कहा जाता है पहले चरण को करने के लिए सांस लेते हुए अपने दोनों हाथों को आपस में छोड़े और अपनी जाती के समीब नमस्कार मुद्रा में ले आए इसे प्रणाम आसन कहा जाता है अब सांस छोड़े दूसरे चरण में धीरे धीरे सांस अंदर लिते हुए अपने शरीर को कमर से उपर की और खींचे और अपने दोनों हाथों को अपने सर के उपर ले जाते हुए अपने सर और कमर को पीछे की और जुकाए अपनी टांगें सीधी रखें इस आसन को हस्तो तनासन कहा जाता है अब तीसरे चरण के लिए धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने शरीर को आगी की और तब तक जुकाए जब तक आपकी दोनों हथेलियां आपके पैरों के दोनों तरफ जमीन को छुना ले को पीछे की ओर ले जाएं और अपने घुटने को जमीन पर सटा कर रखी सुनिश्चित करें कि आपका दाया पैर पंजो पर हो आपका पाया पैर का घुटना नपे डिगरी पर हो दोनों हथेलियां जमीन पर हो आपके कूले नीचे और ठोड़ी ऊपर की ओर हो इस आसन को अश्वसंचालन आसन कहते हैं अब पांचने चरण में एक गहरी सांस छोड़ते हुए अपना पाया पैर इस प्रकार पीछे ले जाएं कि वो आपके दाया पैर की सीध में हो सुनिश्चित करें कि आपके हाथ और कंधे सीधी रेखाने हो और साथी कंधे पीछ और नितम भी एक ही सीध में हो इस आसन को संतुलन आसन कहा जाता है इस थिती में धीरे धीरे सांस लें छठा चरण सांस छोड़ें अब अपने दोनों गुतनों को एक साथ जमीन पर रखें और अपनी छाती और माथे को भी जमीन पर रखें सुनिश्चित करें कि आपके कूले उपर की ओर और आपकी ओनिया आपके शरीर के समीप हो इस आसन को साष्टांग नमस्कार आसन कहा जाता है क्योंकि आपके शरीर के आठ अलग-अलग अंग जैसे दोनों पाउं के पंजे, दोनों खुटने, दोनों हथेलिया, छाती और माथा जमीन को छूते हैं ध्यान रखें कि आपके शरीर का वजन आठों अंगों पर सामा नियरूप से वितरित हो अब साथवे चरण के लिए सांस अंदर लेते हुए अपनी श्रोनी यानि पेल्विस को नीचे लाते हुए अपने सर और छाती को आगे की ओर सरकाएं और अपने शरीर के उपरी हिस्से को नाभी तक उठाएं सुनिश्चित करें आपके पैरों के पंजे बाहर की ओर टांगे सीधी हो इस आसन को भुजन आसन कहा जाता है आठवा चरण धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए अपने पैरों के पंजों को अंदर की ओर मोड़े और अपने कूलों को इतना उपर ले जाएं कि आपका शरीर एक परवत का आगार ले ले सुनिश्चित करें आपकी दोनों टांगे सीधी हतेलिया जमीन पर हो और आपका सर भुचाओं के बीच हो प्रयास करें कि आपकी एडियां जमीन को छू सकें इस आसन को परवत आसन कहा जाता है नौवे चरण के लिए अपने कूल हों को नीचे लाएं और सांस लेते हुए दाहिने पैर को आगे लाएं और अपने बाया पैर के घुटने को जमीन पर रखते हुए उन्हां अश्वस अंचालनासन में आ जाएं दस्वे चरण में अपना बाया पैर भी आगे लाएं और सांस छोड़ते हुए पुन्हा पाद हस्तासन में आ जाएं ग्यारवा चरण अब धीरे धीरे सांस अंदर लेते हुए अपने शरीर को सीधा करते हुए अपने दोनों हाथों को उपर की ओर ले जाएं और पुन्हा हस्तोप्तनासन में आ जाएं सुनिश्चित करें कि उपर आते समय आपकी भुजाएं और सर साथ में उपर आएं पारवा चरण धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए पुन्हा प्रणामासन में सीधे कड़े हो जाएं अब इस पूरे अनुकरम को अपने बाएं पैसे दोराएं सूर्य नमस्कार से आपके फेखनों की शमता बढ़ती है सूर्य नमस्कार आपके मेटबोलिजम में सुधार लाता है और मधुमे के प्रबंधन में उपयोगी पाया गया है सूर्य नमस्कार अंतह स्रावी ग्रंतियों याने इंडोक्राइन ग्लैंड्स के स्राव को नियंत्रित करता है सूर्य नमस्कार आपको वजन को सही रखने में मदद करता है और आपके मेरुदंड और आपके कमर की मांस्पेशियों को मजबूती प्रदान करता है उच्च रग्तचाब यानि हाई बेपी के रोगियों को इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए भर्निया और पेप्टिक अलसर के रोगियों को सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए साथ का सर्वाइकल स्कॉंडिलाइटिस और अक्यूट आर्ट्राइटिस के रोगियों को भी सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए महिलाओं को मासिक धर्म के समय और गर्भावस्था में सूर्य नमस्कार नहीं करना चाहिए